नमस्कार किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे गेहूँ की जो नीचे वाली पत्तियाँ हैं, उसके बीच का जो हिस्सा है पत्ती का, वो आपको हल्का ब्राउन या फिर जला हुआ आपको दिखाई दे रहा है। काफ़ी सारे खेतों के अंदर इस तरह की जो दिक्कत है वो आमतौर पर आप लोगों को दिखाई दे रही है। तो आज की वीडियो में जान लेते हैं कि ये जो समस्या है वो किन किन कारणों से होती है और इसका जो हम समाधान है वो कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली जो हमारी आती है बात, वो आती है कि आयरन की टॉक्सिसिटी, यानी कि लोहे की ज़्यादा मात्रा पौधे के अंदर आ जाना। अगर पौधे के अंदर आयरन की टॉक्सिसिटी आ जाती है तब भी जाकर के जो ब्राउन रंग के या ब्राउनी जो leaf है वो हो जाते हैं। जैसे कि कुछ एक किसान साथी ऐसे हैं जो सिंचाई करते हैं तो उनकी सिंचाई के अंदर आयरन की जो मात्रा है वो ज़्यादा है, या फिर आप आयरन का जो प्रयोग है वो छींटा विधि द्वारा करते हो, ऑलरेडी आपके मिट्टी के अंदर या पानी में आयरन मौजूद होता है तो वहाँ पर जो पौधे के अंदर टॉक्सिसिटी है वो आ जाती है, जिस कारण इस तरह की जो पत्ती है वो आमतौर पर आपको दिखाई देगी। नंबर दो पर हम बात करते हैं अत्यधिक ठंड का होना। बेसिकली हम देखा जाए तो गेहूं को अत्यधिक ठंड की आवश्यकता होती है, लेकिन अब की बार जो टेम्परेचर है वो दिन में थोड़ा सा हाई चला जाता है, रात को जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल डाउन जा रहा है। तो इस तरह की जो समस्या है वो आ जाती है क्योंकि इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट है वो इनबैलेंस हो जाते हैं। खास करके हम नाइट्रोजन की बात करें तो नीचे वाली पत्तियों में से जो नाइट्रोजन है वो ऊपर की ओर चला जाता है, जिसके कारण नीचे वाली जो पत्ती है वो इस तरह की आपको दिखाई देती है। नंबर तीन पर हम बात करते हैं leaf एंड ग्लूम ब्लोच जो फंगस बीमारी है। इस तरह की जो सिम्टम है वो इस डिजीज़ के अंदर या फिर इस फंगस बीमारी के अंदर आमतौर पर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप फोटो के अंदर देख रहे हो, अगर सेम जो सिम्टम है वो आपको leaf एंड ग्लूम ब्लोच बीमारी से मिलते जुलते हैं तो वहाँ पर आपको जरूरत है कि आप फंजीसाइड का जो स्प्रे वो करें। फंजीसाइड यहाँ पर आप कस्टोडिया ले सकते हो, अजोक्सी प्लस टेबो का कॉम्बिनेशन आता है दो सौ पचास एम एल, या फिर कार्बनिज्म प्लस में मैनकोजेब आप ले सकते हो बारह तिरसठ चार सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, या फिर कोई सा आप जो हल्का या फिर अच्छी जो फंजीसाइड है वो यहाँ पर यूज कर सकते हो। आपकी इस तरह की जो समस्या है वो दूर हो जाती है। कृपया करके कमेंट जरूर करें कि किन किन किसानों को इस तरह की जो समस्या है वो आमतौर पर देखने को मिल रही है। धन्यवाद किसान साथियों।